भारात मता की इनकलाब वंड़ वंड़ मेरे प्यारे दिलिवासियों आप सब लोगों को मेरा नमश्कार, सब को मेरा प्रणाम आज आपके बेटे ने तीसरी बार मुख्य मंत्री पत की शबत दी है ये मेरी जीत नहीं है, ये आप लोगों की जीत है ये एक एक दिल्ली वाले की जीत है ये एक एक मा की जीत है एक एक बहन की जीत है एक एक युवा की जीत है ये एक एक विद्यार्थी की जीत है, स्टूडेंट्स की जीत है ये हर दिल्ली वाले की एक एक परिवार की जीत है पिछले पांच सालों में हमारी यही कोशिश रही है कि किस तरह से हम लोग एक एक दिल्ली वाले के दिल्ली के एक एक परिवार की जिन्दिगी में खुशाली ला सकें एक एक दिल्ली वाले की जिन्दिगी में थोड़ी सी राहत ला सकें पिछले पांच साल में हम लोगों की यही कोशिश रही है कि किस तरह से दिल्ली का खूप तेजी से के साथ विकास हो और दोस्तों अगले पांच साल भी आगे भी हमारी यही कोशिश जारी रहेगी सब लोग अपने अपने गाउं में फोन करके बोल देना हमारा बेटा सीम बन गया दुबारा अब चिंता की कोई बात नहीं है अभी चुना हुए कुछ लोगों ने आम आदमी पार्टी को वोट दिया कुछ लोगों ने बीजेपी को वोट दिया कुछ लोगों ने कॉंग्रेस को वोट दिया कुछ लोगों ने अन्य पार्टीों को वोट दिया लेकिन आज जब मैंने मुख्य मंत्री पद की शपत लिये आज से मैं सब का मुख्य मंत्री हूँ मैं आमाद्मी पार्टी वालों का भी मुख्य मंत्री हूँ मैं बीजेपी वालों का भी मुख्य मंत्री हूँ मैं कॉंग्रेस वालों का भी मुख्य मंत्री हूँ मैं दूसरी पार्टी वालों का भी मुख्य मंत्री हूँ पिछले पांच साल जब मैंने काम किया मैंने कभी किसी के साथ सौतेला विवहार नहीं किया मैंने कभी किसी का ये कहके काम नहीं रोका कि तुम बीजेपी वाले हो तुमने मेरे को वोट नहीं दिया था इसलिए मैं तुम्हारा काम नहीं करूँगा मेरे पास कोई बीजेपी वाला आया या कॉंगरेस वाला आया या दूसरी पार्टी वाला आया मैंने सब के काम करे मेरे को पता चला ये मोहला बीजेपी का है मैंने वहाँ भी गलियां बनवाई वहाँ भी पानी की पाइपलाइन डलवाई सबके लिए काम करा मैंने और आने वाले पान साल के अंदर भी आज मैं अपने सारे दिल्ली के दो करोड दिल्ली वासियों को अपने दिल्ली के दो करोड दिल्ली परिवार को ये कहना चाहता हूँ चुनाव खतम हो गया आपने जिसको भी वोट दिया अब आप सारे जने आप सारे दिल्ली के दो करोड लोग मेरा परिवार हो आप चाहे किसी भी पर्टी के हो आप मेरे परिवार का हिस्सा हो कभी भी कुछ भी काम हो बिना हिचक मेरे पास आ जाना सब का काम करूँगा चाहे कोई किसी पार्टी का हो चाहे कोई किसी धर्म का हो चाहे कोई किसी जात का हो चाहे कोई अमीर हो चाहे कोई गरीब हो और अपने को दिल्ली के लिए भी बहुत बड़े-बड़े काम करने हैं बहुत बड़े-बड़े काम करने हैं दिल्ली के लिए मैं अकेला नहीं कर सकता आप दो करोड लोगों के साथ मिलके हम लोग दिल्ली को अच्छी बनाएंगे, खुबसूरत बनाएंगे मैं सबके साथ मिल के काम करना चाहता हूँ चुनाब खतम हो गए चुनाब में खूब राजनीती होती है हुई राजनीती किसी ने किसी को कुछ कहा हमारे विरोधियों ने हम को जो कुछ बोला हमने उनको मास कर दी आज मैं उनसे भी निवेदन करता हूँ अपने विरोधी पक्षवालों से भी निवेदन करता हूँ कि जो कुछ राजनेति कुठा पटक हुई चुनाओं में सारी भूल जाओ अब मैं सारी पार्टियों के साथ मिलके दिल्ली का विकास करना चाहता हूँ मैं केंदर सरकार के साथ भी मिलके दिल्ली को आगे ले जाना चाहता हूँ दिल्ली को दुनिया का नंबर वन देश बनाना चाहते हैं हम लोग हम केंदर सरकार के साथ मिलके काम करेंगे मैंने आज इस कारिकरम के लिए प्रधान मंत्री जी को भी नियोता भेजा था वो शायद व्यस्थ हैं किसी और कारेक्रम में आ नहीं पाए लेकिन मैं आज इस मंच के जरीए प्रधान मंत्री जी से और केंद्र सरकार से दिल्ली को आगे विकास करने के लिए और दिल्ली को आगे बढ़ाने के लिए उनका भी आशिरवाद चाहता हूँ दिल्ली वालो आप लोग ने दिल्ली देश के अंदर इस चुनाव में एक नई राजनीती को जनम दिया है एक नई राजनीती इस देश के अंदर पैदा हुई है काम की राजनीती स्कूल की राजनिती, अस्पताल की राजनिती, 24 घंटे बिजली की राजनिती, सस्ती बिजली की राजनिती, पानी की राजनिती, अच्छी सडकों की राजनीती, महिलाओं की सुरक्षा की राजनीती, भरश्ता चार मुक्त भारत की राजनीती 21 सदी के भारत की राजनीती एक नई किसम की राजनीती दिल्ली के लोगों ने देश के अंदर शुरू की है ये राजनीती क्या है मैं चंद पंग्तियों से इसको समझाना चाऊंगा जब भारत मा का हर बच्चा अच्छी शिक्षा पाएगा तभी अमर्तिरंगा आस्मान में शान से लहराएगा जब भारत के हर बंदे को अच्छा इलाज मिल पाएगा तभी अमर्तिरंगा आस्मान में शान से लहराएगा जब सुरक्षा और सम्मान महिलाओं में आत्म विश्वास जगाएगा जब हर नौजवान के माथे से बेरोजगार का तमगा हट जाएगा तभी अमर्तिरंगा आस्मान में शान से लहराएगा जब हर भारतवासी जीवन की मूल भूत सुविधाएपाएगा जब धरम जाती से उपर उठकर हर भारतवासी केवल भारत को आगे बढ़ाएगा तभी अमर्तिरंगा आस्मान में शान से लहराएगा दोस्तों ये है नई राजनीती और नई राजनीती का डंका पूरे देश में बजने लग गया है जगे जगे से खबर आ रही है फलानी सरकार ने महला क्लिनिक बनाने शुरू कर दिये देश भर से खबर आ रही है इस सरकार ने सो यूनिट बिजली मुफ्थ कर दी उस सरकार ने 75 यूनिट बिजली मुफ्थ कर दी उस सरकार ने 200 यूनिट बिजली मुफ्थ कर दी दिल्ली वालों आपने कमाल तो कर दिया पूरी दिल्ली के अंदर डंका बजरा आप लोगों का पूरे देश के अंदर डंका बजरा आप लोगों का अब देश में अगर कोई नेता कहता है सरकारी स्कूल ठीक नहीं हो सकते तो वाँ के लोग कहते हैं दिल्ली की तरफ देखो पूरे देश में कोई नेता कहता है सरकारी अस्पतार ठीक नहीं हो सकते तो वहाँ के लोग कहते हैं दिल्ली की तरफ देखो कोई नेता कहता है 24 घंटे बिजली नहीं आ सकती तो वहाँ के लोग कहते हैं दिल्ली की तरफ देखो दिल्ली के लोगों ने देश की राजनिती बदल के छोड़ दिये दोस्तो आज मुझे बहुत खुशी है कि आज हमारे साथ इस मंच पे हमारे चीफ गेस्ट दिल्ली के निर्माता दोनों तरफ मेरे मौजूद है कौन है ये निर्माता दिल्ली को कौन चलाता है दिली को केज़वी वाल नहीं चलाता, दिली को कोई नेता नहीं चलाता, दिली को कोई पार्टी नहीं चलाती, दिली को कोई बड़े बड़े लोग नहीं चलाते, दिली को कौन चलाता है, दिली को दिली के टीचर्स चलाते हैं, दिली को दिली के डॉक्टर चलाते हैं, दिली को बस ड्राईवर चलाते हैं रेड़ी वाले चलाते हैं व्यपारी चलाते हैं फैक्टरी वाले चलाते हैं जो लोगों को रोजगार देते हैं आज मुझे बहुत खुशी है हमारे साथ विजे कुमार एक बच्चा मौजूद है I.A.T. में पढ़ता है ये I.A.T. से निकल के देश की सेवा करेगा ऐसे युवाओं के उपर हमारे देश का भविश्य निर्भर करता है आज मुझे बहुत खुशी है हमारे साथ दल्बीर सिंग जी मौजूद है नजवगड से आएं पहले टीचर थे बच्चों का भविश्य बनाते थे रिटायर हो गए अब किसानी करते हैं आपके पेट के लिए आपके लिए अनुगाते हैं मुझे बहुत खुशी है हमारे साथ निधी गुप्ता जी मौजूद है आप रोज मेट्रो में जाते हो न अपने घर से ओफिस ओफिस से घर ये मेट्रो चलाती हैं मेट्रो में पाइलेट है मुझे बहुत खुशी है हमारे साथ हरुन कुमार जी मौजूद है बस में मार्शल का काम करते हैं आपकी सुरक्षा करते हैं एक छे साल की बच्ची को कुछ गुंडे किड्नैप करके ले जा रहे थे इन्होंने अपनी जान की बाजी लगा के उस बच्ची को बचाया और गुंडों को पुलिस के हवाले किया दोस्तों ऐसे लाखों करोडों दिल्ली के निर्माता रोज दिल्ली को चलाते हैं नेता तो आते जाते रहते हैं पार्टी आती जाती रहती हैं लेकिन दिल्ली आगे बढ़ती है तो इन लोगों की वज़े से आगे बढ़ती है एक बार जोरदार तालियां दिल्ली के सारे निर्माताओं के लिए बजा दीजिए कुछ लोग कहते हैं कि केजरिवाल सब कुछ प्री करता जा रहा है केजरिवाल सब और शरवन कुमार जी की मौत हो गई कि शरवन कुमार की सेवा भी फ्री सेवा थी केजरिवाल अपने दिल्ली वालों को प्यार करता है दिल्ली वाले अपने केजरिवाल को प्यार करते हैं यह प्यार भी फ्री प्यार है दोस्तों इसकी कोई कीमत मिया मैं यह सोच रहा था मैं अब क्या अपने बच्चों से सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों से फीस लेना शुरू करदूं लानत है S.S.C.M. के उपर मैं अपने अस्पतालों में इलाज कराने वाले लोगों से दवाईयों के पैसे लेने शुरू कर दूँ मैं अपने अस्पतालों में आने वाले मरीजों से आपरेशन के पैसे लेने शुरू कर दूँ तेस्टों के पैसे लेने शुरू करदू, लानत है मेरी जिंदिगी के उपर अगर मैं ऐसा करता हूँ तो दोस्तो, मेरा एक सपना है, और मैं समझता हूँ देश के हर आदमी का वह सपना है हर भारतवासी का वो सपना है हम चाहते हैं एक ऐसा टाइम आए और आएगा जरूर आएगा आने वाला भविश्य दुनिया के अंदर भारत का भविश्य होने वाला है ऐसा समय आएगा जब पूरी दुनिया के अंदर भारत का डंका बजेगा लंडन के अंदर भी भारत का डंका बजेगा टोक्यों के अंदर भी भारत का डंका बजेगा औस्ट्रेनिया के अंदर भी भारत का डंका बजेगा अफ्रीका के अंदर भी भारत का डंका बजेगा अमरीका के अंदर भी भारत का डंका बजेगा और दोस्तों वो संभव इस नई राजनीती से होगा जिस राजनीती के शुरुवात आप लोगों ने इस सुनाव से किये दो मैं एक अंत में गीत गाऊंगा और मैं चाहता हूँ आप सब लोग जानते हैं उस गाने को बच्पन से हमें सिखाया गया है लेकिन एक शर्ट है मैं एक एक लाइन बोलूँगा आप मेरे पीछे पीछे बोलेंगे बोलेंगे जोर से बोलेंगे पूरे दिल से बोलेंगे यह हम सब के सपने को पूरा करने की एक प्रार्थना है हम होंगे कामयाद जोर से दिल से हम होंगे कामयाद हम होंगे कामयाद हम होंगे कामयाद एक दिन मन में है विश्वास पूरा है विश्वास हम होंगे कामयाद हम चलेंगे साथ साथ हम चलेंगे साथ साथ हम चलेंगे साथ साथ एक दिन हो हो मन में है विश्वास होगी शानती चारों और होगी शानती चारों होगी शानती चारों और एक दिन हो हो मन में है विश्वास पूरा है विश्वास होगी शानती चारों और एक दिन नहीं दर किसी का आज एक दिन हो हो मन में है विश्वास पूरा है विश्वास नहीं दर किसी का आज एक दिन भारत मता की इंकलाब बंड़ विश्वास पूरा है विश्वास पूरा है विश्वास